Netherlands ने इजराइल को एक बड़ा झटका दे दिया है और एफ़ थर्टी फाइव के पुर्जों की बिक्री पर रोक लगा दी है। जानेंगे आखिर क्या है कारण तो वहीं दूसरी तरफ़ भारत ने फिलीपींस के साथ एक और बड़ी डील कर ली है। जियोपॉलिटिक्स में इस वक्त बहुत कुछ चल रहा है, जानने को आपको बहुत कुछ मिलेगा। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। एक अपीलीय अदालत ने नीदरलैंड सरकार को सोमवार को आदेश दिया है कि वो लड़ाकू विमान एफ़ थर्टी फाइव के पुर्जे का निर्यात इजराइल को करना बंद कर दे। अदालत ने अंतर्राष्ट्रीय कानून के उल्लंघन के स्पष्ट जोखिम का हवाला देते हुए ये आदेश दिया है। मानव अधिकार संगठनों की तिकड़ी ने दिसंबर में नीदरलैंड के खिलाफ एक दीवानी मुकदमा दायर किया था, जिसमें तर्क दिया गया था कि गाजा पट्टी में इजरायली सैन्य कार्रवाई के आलोक में अधिकारियों को निर्यात लाइसेंस का पुनर्मूल्यांकन करने की ज़रूरत है। ऑक्सफैम नोविव, पैक्स नीदरलैंड और द राइट्स फोरम ने दिसंबर में ये मामला दायर किया था। न्यायाधीश बास बोएले ने फैसला सुनाते हुए कहा है कि ये स्पष्ट जोखिम से इनकार नहीं किया जा सकता है कि निर्यात किए गए एफ़ थर्टी फाइव के पुर्जे का इस्तेमाल अंतर्राष्ट्रीय मानवीय कानून का गंभीर उल्लंघन करते हुए किया जाएगा। अदालत ने कहा कि निर्यात सात दिनों के भीतर ही बंद होना चाहिए। ये निर्णय तब आया है जब नीदरलैंड के प्रधानमंत्री मार्क रट ने संघर्ष पर चर्चा करने के लिए बेंजामिन, प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू से मिलने के लिए इजराइल की यात्रा की है। फिलिस्तीनी प्रधानमंत्री मोहम्मद सताये से भी अलग से मिलने की संभावना है उनकी। डच व्यापार मंत्री जेफरी वैन ल्यूवेन ने कहा कि लड़ाकू विमान इजराइल की सुरक्षा के लिए महत्वपूर्ण है। ये कहना जल्दबाजी होगी कि उनके देश से कलपुर्जों का निर्यात पर प्रतिबंध का इजराइल को होने वाली सामग्री पर ठोस प्रभाव पड़ेगा कि नहीं पड़ेगा। उन्होंने कहा कि हम देशों के एक बड़े संघ का हिस्सा है जो इजराइल के साथ मिलकर काम कर रहे हैं। हम भागीदारों से बात करेंगे, इससे कैसे निपटा जाए। नीदरलैंड में अमेरिका के स्वामित्व वाले एफ़ थर्टी फाइव लड़ाकू विमान के कलपुर्जों का एक स्थानीय गोदाम है। अमेरिका यहाँ से एफ़ थर्टी फाइव ऑपरेट करने वाले देशों को कलपुर्जों की सप्लाई करता है। हमास के नियंत्रण वाले गाजा के स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा है कि इजराइल के बड़े पैमाने पर हवाई और जमीनी हमले में बहुत सारे लोग मारे गए हैं। इसके 2.3 मिलियन लोगों पर असर भी पड़ा है। इजराइल गाजा पर अपने हमलों में युद्ध अपराध से इनकार करता है। इजराइल ने 7 अक्टूबर को हमास के हमलों के बाद से गाजा पट्टी पर हमला किया। हमास के हमलों में 1200 इजरायली मारे गए और लगभग 240 को बंधक बना लिया गया था। वैसे आपको बता दें, इस वक्त सऊदी अरब भी इजराइल पर नाराज बताया जा रहा है। क्यों नाराज बताया जा रहा है? तो इसके पीछे एक बड़ा कारण है। सऊदी अरब ने गाजा पट्टी के दक्षिणी शहर रफाह में इजरायली हमले के बाद बेहद खतरनाक नतीजे होने की चेतावनी दी है। इस इलाके में हजारों फलस्तीनियों ने इजराइल हमास युद्ध की वजह से शरण ली है। सऊदी के विदेश मंत्रालय ने शनिवार को जारी बयान में कहा है कि रफाह उन हजारों नागरिकों के लिए अंतिम आश्रय है जिन्हें क्रूर इजरायली आक्रमण ने भागने के लिए मजबूर किया है। इस क्षेत्र में भी अगर इजराइल हमले करते हैं तो फिर इसके खतरनाक परिणाम होंगे। बयान में कहा गया कि रफाह पर हमला करना क्रूरता की हद होगी। हम इजराइल की जबरन लोगों को विस्थापित करने की कोशिश की कड़ी निंदा करते हैं। तत्काल युद्ध विराम के अपने आह्वान को दोहराते हुए सऊदी ने कहा कि इजराइल लगातार अंतर्राष्ट्रीय कानून और मानव अधिकार कानूनों का उल्लंघन कर रहा है। यूएनएससी को चाहिए कि वो इजराइल को इस तबाही से रोकने के लिए तत्काल एक सत्र आयोजित करे। इजरायली पीएम बेंजामिन नेतन्याहू की ओर से रफाह में अभियान और उनकी सेना की ओर से हमलों पर मिस्र ने भी प्रतिक्रिया दी है। मिस्र के विदेश मंत्री समेह शोकरी ने इजरायली सरकार को इन हमलों पर चेताते हुए कहा है कि रफाह पर किसी भी तरह के जमीनी हमलों के विनाशकारी परिणाम होंगे। इजराइल का इन हमलों के पीछे लक्ष्य फलस्तीनियों को उनके जमीन से बाहर निकालना है, जिसे समर्थन नहीं दिया जा सकता है, ये कहना है सऊदी का। खैर, अब आपको लगेगा कि इन सब के बीच में अमेरिका क्या कर रहा है, क्या अमेरिका चीज़ों को हल करने की कोशिश नहीं कर रहा है? तो आपको बता दें, अमेरिका भी यहाँ कोशिश कर रहा है। मिस्र के नेताओं और अमेरिकी अधिकारियों से मुलाकात करने के लिए मंगलवार को काहिरा में मौजूद अमेरिका के विदेश मंत्री एंथनी ब्लिंकन ने कहा है कि उग्रवादियों से बंधकों को छुड़ाने के बदले इजराइल और हमास के बीच संघर्ष विराम के लिए बातचीत करने पर मुख्य रूप से ध्यान केंद्रित किया जाएगा। इजराइल ने संकेत दिया है कि गाजा में जारी लड़ाई फैलकर मिस्र सीमा तक पहुंच सकती है, जिसको लेकर मिस्र में बढ़ती चिंताओं के बीच ब्लिंकन ने यात्रा की है। मिस्र सीमा पर फिलहाल बड़ी तादाद में विस्थापित फलस्तीनी शरण लिए हुए हैं। इजरायली रक्षा मंत्री ने कहा है कि इजराइल के हमले अंततः मिस्र की सीमा पर रफा शहर तक पहुंच जाएंगे। गाजा की 23 लाख की आबादी में से आधे से अधिक लोगों ने कथित तौर पर राफा में शरण ले रखी है। खैर, जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो वहीं मिस्र ने भी आगाह किया है कि अगर ऐसा कुछ होता है कि इजरायली सैनिक यहां आते हैं तो समझ लीजिए चार दशक पहले जो हमने शांति समझौता किया था वो शांति समझौता खतरे में पड़ जाएगा। मिस्र को डर है कि लड़ाई के रफा क्षेत्र तक फैलने से भयभीत फलस्तीनी नागरिक सीमा पार करके मिस्र में दाखिल हो सकते हैं। ब्लिंकन ने मंगलवार को मिस्र के राष्ट्रपति अब्देल फतेह अल सीसी से मुलाकात की। वो कहते रहे कि फलस्तीनियों को गाजा से बाहर नहीं निकाला जाना चाहिए। ब्लिंकन अपनी इस यात्रा के दौरान संघर्ष विराम समझौते, इजराइल और सऊदी अरब के बीच संबंधों को सामान्य बनाने और क्षेत्रीय लड़ाई को बढ़ने से रोकने पर जोर दे रहे हैं। खैर, जहां एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है तो वहीं दूसरी तरफ भारत और Philippines ने अपने द्विपक्षीय सहयोग को और भी मजबूत करना शुरू कर दिया है। भारत मनीला हवाई अड्डे के प्रमुख पुनर्विकास परियोजना के लिए कॉन्ट्रैक्ट हासिल करने के करीब पहुंच गया है। हाल के महीनों में रक्षा पर दोनों देशों ने सहयोग पर महत्वपूर्ण ध्यान दिया है। ब्रह्मोस एंटीशिप मिसाइल की डील उनकी बढ़ती साझेदारी को दिखा रहा है, जो चाइना के लिए टेंशन है। चीन के साथ बढ़ते तनाव के कारण Philippines ने ब्रह्मोस खरीदा। Philippines ने निनोय एक्विनो अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, जो बेहद महत्वपूर्ण है, लेकिन ये दुनिया के सबसे खराब प्रदर्शन करने वाले एयरपोर्ट में से एक है। Philippines उड़ान देरी को कम करने, भीड़ भाड़ की समस्या छुटकारा पाने, सुविधाओं को बढ़ाने के लिए इसे अपग्रेड करना चाहता है। रिपोर्ट्स के मुताबिक Philippines इसके डेवलपमेंट के लिए कॉन्ट्रैक्ट देने वाला है और कहा जा रहा है कि भारत का जीएमआर ग्रुप चार प्राइवेट बोलीदाताओं में से सबसे आगे है। अगस्त 2023 में Philippines ने नाइना के परिचालन मुद्दों को हल करने के लिए तीन बिलियन डॉलर के पुनर्विकास परियोजना की बोली शुरू की थी। ये एयरपोर्ट क्षमता से 50 प्रतिशत ज्यादा संचालित हो रहा है। इसे विस्तार करने के दो असफल प्रयासों का पहले सामना करना पड़ चुका है। मनीला एयरपोर्ट प्रोजेक्ट में वार्षिक यात्री क्षमता को लगभग दुगना कर बयालीस बासठ मिलियन पहुंचाना है। इस कॉन्ट्रैक्ट के लिए जो कंपटीशन चल रहा है उसमें चार अंतर्राष्ट्रीय संघों में से तीन को शॉर्टलिस्ट किए गए हैं। फिलीपीन के परिवहन विभाग में योजना और परियोजना विकास के अवर सचिव टिमोथी जोन ने कहा है कि अब अगला लक्ष्य 15 फरवरी तक समझौते पर हस्ताक्षर करना है। आपको बता दें, भारत के ब्रह्मोस को लेकर पहले ही Philippines की मीडिया बहुत ज़्यादा खुश है और ऐसा माना जाता है कि Philippines को अब एक आत्मविश्वास भी जाग रहा है कि कल की डेट में हमारे साथ ऐसा कुछ भी नहीं हो पाएगा जो चाइना करना चाहता है। वैसे आपको बता दें, ये एक बहुत बड़ी पहल है जो आखिरकार यहाँ पर शुरू हो रही है। वैसे आपको क्या लगता है, क्या भारत को एक ऐसे पोर्ट पर ध्यान देना चाहिए जिसको अच्छे से सफल बनाने की दो नाकाम कोशिश हो चुकी है? वैसे यहाँ पर अगर बेस वगैरह बनता है तो ये बड़े काम का हो सकता है। कमेंट कर अपनी राय जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।